Hello students, welcome back to PrepON. आज UNION BUDGET पेश हुआ है पार्लियामेंट में, तो उस संदर्भ में हमारा आज का वीडियो है और आज हम समझते हैं बजट की बारीकियों को। हमारा perspective Indian polity point of view से है, Indian economy point of view से नहीं है। मैं आपको Indian polity point of view से बजट की कुछ बारीकियां इस वीडियो के माध्यम से बताऊंगा। इसको आप समझेंगे, वीडियो को देखेंगे तो बजट बहुत अच्छी तरीके से समझ में आने लगेगा। तो let us go into the, you can say perspective of budget from the point of view of Indian polity. Let us try to understand. So today's topic is understanding union budget from the perspective, perspective of Indian polity. Budget. In the constitution under article 112, संविधान के आर्टिकल 112 में राष्ट्रपति के ऊपर ये दायित्व है, उनके ऊपर ये दायित्व है, संवैधानिक दायित्व है। It is his constitutional duty to ensure that for every financial year the president shall cause to be laid before the houses a statement of estimated expenditure and receipt of the financial year of the government of India to be referred as annual financial statement. मतलब राष्ट्रपति की ये संवैधानिक ड्यूटी है कि वो हर फाइनेंशियल ईयर के लिए एक ऐसा स्टेटमेंट पेश करवाएं हाउसेस के सामने जो बताएगा आने वाले साल का एस्टिमेटेड खर्चा और एस्टिमेटेड रिसीट, कितना खर्चा सरकार करने वाली है और क्या उसका रेवेन्यू आने वाला है, पैसा इनकम होने वाली है, उसका एक एस्टिमेशन कहलाता है। जनरली हम बजट बोल देते हैं, कॉन्स्टिट्यूशन में उसे बोला गया है एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट। इसका मतलब the annual financial statement is presented in the Lok Sabha by the finance minister, but it is to be presented in the name of who? President. संविधान के अनुसार किसकी ड्यूटी है? राष्ट्रपति की ड्यूटी है। बजट पेश करवाना राष्ट्रपति की ड्यूटी है। पेश करते हैं फाइनेंस मिनिस्टर, इसका संबंध कॉन्स्टिट्यूशन से नहीं है। संवैधानिक तौर पे देखें तो ये राष्ट्रपति की ड्यूटी है। तो कभी भी क्वेश्चन आए कि budget is presented by the finance minister, but as per the constitution it is the duty of president of India to ensure that for every financial year budget has to be presented in the parliament, which is called in the constitution as annual financial statement. देखिए, अब जब ये बजट सेशन शुरू होता है, जो साल में तीन सेशन होते हैं, सबसे पहला सेशन होता है बजट सेशन। तो बजट सेशन के जो पहले दिन होता है उसे कहते हैं एड्रेस ऑफ द प्रेसिडेंट, राष्ट्रपति का अभिभाषण। अब देखिए, ये कल की फोटो है पार्लियामेंट की कि राष्ट्रपति का अभिभाषण चल रहा है, दोनों हाउसेस एक साथ बैठते हैं और इधर उपराष्ट्रपति बैठते हैं, लोकसभा के स्पीकर, मतलब in the capacity of Chairman of Rajya Sabha in the capacity of speaker of Lok Sabha. तो राष्ट्रपति जो अपना अभिभाषण देते हैं उसमें बताते हैं कि जो सरकार है वो क्या करने वाली है आने वाले साल में, तो उनके अभिभाषण से ही शुरू होता है budget session of the parliament. तो ये कल शुरू हो गया बजट सेशन जब राष्ट्रपति का अभिभाषण हुआ। उसी के बाद इकोनॉमिक सर्वे पेश कर दिया गया और फिर अगले दिन जैसे कि 1 फरवरी को बजट पेश कर दिया जाता है। तो बजट भारत सरकार का, ऐसी राज्य सरकारें भी पेश करती हैं, तो बजट भारत सरकार का खर्चे और इनकम का एक, अ, स्टेटमेंट होता है। तो this is called budget. Article 112 में ये पेश करवाया जाता है राष्ट्रपति द्वारा। नाउ अब बजट उसमें लिखा हुआ है कि ये एस्टिमेटेड एक्सपेंडिचर, तो जो एस्टिमेटेड खर्चा है, सरकार कितना पैसा खर्च करने वाली है, उसका एस्टिमेट जो होता है, उसका estimate as per the constitution, the estimate of expenditure, जो खर्चे का एस्टिमेट है, should show separately. जो खर्चे वाला स्टेटमेंट है वो अलग-अलग दिखाएगा। क्या? दो चीजें, the expenditure charged upon the consolidated fund of India, जो एस्टिमेट, जो एक्सपेंडिचर है, जो खर्चा है, वो खर्चा जो चार्ज अपॉन होना है सीएफआई पे, जो भारत सरकार का मेन फंड होता है, और दूसरा the expenditure made from consolidated fund of India. तो जो बजट है उसमें दो हिस्से होते हैं, खर्चा और आय, है ना, कितना जाएगा कितना आएगा। और जो खर्चा है वो दो तरीके से दिखाना है, एक तो दिखाना है वो खर्चा which is charge upon CFI और एक खर्चा वो which is made from CFI. अब इनका फर्क क्या है मैं आपको बताता हूं, इनका फर्क, इनका फर्क समझिए। What is charge expenditure means expenditure charged upon CFI, consolidated fund of India, वो होता है जो बजट का पार्ट होता है, जो पार्लियामेंट में डिस्कसेबल होता है लेकिन उस पर वोट नहीं होता। तो बजट का वो हिस्सा जो डिस्कसेबल होता है लेकिन वोटेबल नहीं होता, उसे चार्ज एक्सपेंडिचर कहते हैं। इसीलिए लिखा है, लिखा है कि एक्सपेंडिचर का जो एस्टिमेट है वो दो तरीके से दिखाया जाएगा अलग-अलग, वो खर्चा जो चार्ज अपॉन है, वो खर्चा जो मेड फ्रॉम है। तो चार्ज अपॉन हमने समझ लिया। चार्ज अपॉन का मतलब है वो खर्चा, charge expenditure is that part of the budget which can be discussed in the parliament but should not be voted upon in the parliament. मतलब सरकार ने बोला है इतना खर्चा हम, हमारा अनुमान है इतना खर्चा हम करेंगे, तो उस पर डिस्कशन तो पार्लियामेंट कर सकता है, इसको वो पास नहीं करेगा। मतलब ये चार्ज एक्सपेंडिचर जो होता है ये वोटेबल नहीं होता। बाकी बजट वोटेबल होगा लेकिन ये चार्ज एक्सपेंडिचर वोटेबल नहीं होता। अब होता क्या है चार्ज एक्सपेंडिचर वो देख लेते हैं।
Following are the main heads of charge expenditure. आपकी समझ में आ गया होगा, चार्ज एक्सपेंडिचर वो एक्सपेंडिचर होता है जो वो डिस्कसेबल है, वोटेबल नहीं है। इस पे पार्लियामेंट को वोट करने का अधिकार नहीं है। मतलब यह है सरकार ने जो कह दिया इतना है तो इतना है, आप डिस्कस कर लीजिए, बहस कर लीजिए, वोट नहीं करेंगे, वोट से पास नहीं होगा। लेकिन इसके अलावा जितना खर्चा होता है उसे हम बोल देते हैं मेड फ्रॉम सीएफआई। तो whatever minus whatever expenditure minus charge expenditure is called made from CFI. मतलब ये वो खर्चा है, ये वो एक्सपेंडिचर है जो डिस्कसेबल भी है और वोटेबल भी है। मतलब ये अगर पास नहीं होगा तो खर्चा पास नहीं होगा। यहां डिस्कशन कर सकते हैं, वोट करने की जरूरत नहीं होती है। अब क्या-क्या होता है, कौन-कौन से इसमें कंपोनेंट हैं चार्ज एक्सपेंडिचर में। The emoluments and allowances of the president of India, राष्ट्रपति की सैलरी वगैरह, उनके जितने खर्चे हैं, उनके ऑफिस के जितने खर्चे हैं वो चार्ज एक्सपेंडिचर में आते हैं, मतलब उस पर डिस्कस कर सकते हैं आप, वोट नहीं करेंगे। The salary and allowances of the chairman, deputy chairman, speaker, deputy speaker, Lok Sabha के अध्यक्ष, उपाध्यक्ष, राज्यसभा के चेयरमैन और डिप्टी चेयरमैन का जो सैलरी वगैरह होती है ये भी चार्ज में आता है, इस पर भी डिस्कशन होगा, वोट नहीं होगा। The salaries and allowances and pensions of Supreme Court जजेस, सुप्रीम कोर्ट जजेस की सैलरीज पेंशन्स वगैरह हैं, ये भी चार्ज एक्सपेंडिचर में आती हैं, इस पर भी डिस्कशन होगा, वोट नहीं होगा। इतनी बात समझ में आ गई। The pension of high court जजेस, अब हाई कोर्ट जजेस की पेंशन लिखी है या सैलरी नहीं लिखी है। हाई कोर्ट जजेस की सैलरी राज्यों के अकाउंट से मिलती है। The consolidated fund of state, जैसे सीएफआई होता है भारत सरकार का फंड, ऐसे ही हर राज्य सरकार का भी फंड हुआ करता है जहां पर वो पैसा जमा करते हैं, जहां से निकाल के खर्च करते हैं। तो याद रखेंगे हाई कोर्ट जजेस की पेंशन तो सेंट्रल अकाउंट से आती है, मतलब सीएफआई से आएगी, UNION BUDGET का पार्ट होती है, लेकिन उनकी salary respective state government पे करती है। सुप्रीम कोर्ट की इसका, इसका हिस्सा होगी। The salaries allowances and pensions of Comptroller and Auditor General of India, जो भारत के मेन सीएजीआई हैं, उनके, उनकी सैलरी वगैरह है, उनके अलाउंसेस पेंशन वगैरह हैं, वो कहाँ से चार्ज एक्सपेंडिचर का पार्ट है obviously. The salaries and allowances of chairman and members of UPSC, UPSC के जो चेयरमैन हैं, मेंबर हैं, उनकी सैलरी, उनके खर्चे वगैरह जो हैं, उनके अलाउंसेस, वो सब कहाँ से आएंगे, बजट में होंगे और चार्ज एक्सपेंडिचर का पार्ट है। अभी हम डिस्कस क्या कर रहे हैं, क्या होता है charge expenditure. Administrative expenses of Supreme Court, Supreme Court का जो एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंसेस होते हैं, सुप्रीम कोर्ट की बिल्डिंग है, उसके खर्चे हैं, उसकी बिजली है, उसके एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंसेस वगैरह हैं, जिस तरीके से भी वो चलाया जाता है, this is also part of charge expenditure. ऐसे ही सीएजीआई के ऑफिस के खर्चे, ऐसे ही यूपीएससी के ऑफिस के खर्चे, And including the expenses of person serving in these offices. और इन ऑफिसेज में जो जजेस के अलावा स्टाफ के लोग काम करते हैं, सुप्रीम कोर्ट की रजिस्ट्री के काम करते हैं, यूपीएससी में ऑफिशियल्स काम करते हैं, उनकी सैलरी वगैरह किसका पार्ट है? बजट का पार्ट है। बजट में भी कौन किस एक्सपेंडिचर में आते हैं? चार्ज एक्सपेंडिचर, मतलब डिस्कसेबल है, वोटेबल नहीं है। Debt liability of the government of India, Bharat सरकार की जो देनदारी है, जो उनका उधार है, उसकी जो भारत सरकार की देनदारी है, डेट है, कर्जा उनके ऊपर है, वो भी आता है चार्ज एक्सपेंडिचर में। Sums required to satisfy the judgment of the court of tribunal. Supreme court ने किसी जजमेंट में कुछ मुआवजा दिया है, किसी ट्रिब्यूनल ने दिया है, उसको फुलफिल करने के लिए आज जो खर्चा है वो यही चार्ज एक्सपेंडिचर का पार्ट हो जाएगा। और any other expenses so declared by the parliament, ये तो मेंशन है, इनके अलावा वो सारा खर्चा जिसे पार्लियामेंट कह दे कि ये चार्ज एक्सपेंडिचर में आया करेगा, वो भी हो सकता है चार्ज एक्सपेंडिचर। तो हमने इतना समझ लिया, बजट में एक्सपेंडिचर होता है और रेवेन्यू रिसीट होती है। एक्सपेंडिचर के दो हिस्से होते हैं, वो जो चार्ज अपॉन सीएफआई होता है, एक होता है made from CFI. Charge upon CFI वो होता है जो डिस्कसेबल है, वोटेबल नहीं है। तो ये तो मेन मेन कंपोनेंट हो गए। इसके अलावा याद रखेंगे, इसके अलावा चार्ज एक्सपेंडिचर का part besides the above following are also part of charge expenditure. Sums required as grants in aid to states. अब आपको पता है भारत फेडरल सिस्टम फॉलो करता है, सेंट्रल गवर्नमेंट से राज्य सरकारों के लिए कुछ फंड्स दिए जाते हैं जिसे हम अनुदान कहते हैं, ग्रांट्स इन एड कहते हैं। सहायता के तौर पे उनको पैसा दिया जाता है संविधान के आर्टिकल 275 में। तो मतलब राज्यों को जो पैसा जाएगा आर्टिकल 275 के तहत, वो भी पार्ट है, it is also part of charge expenditure. साथ साथ sums for making loans to states, जो राज्यों को लोन्स दिए जाते हैं, केंद्र सरकार राज्यों को लोन देती है आर्टिकल 293 में, वो भी किसमें आ जाएँगे? वो भी आ जाएँगे चार्ज एक्सपेंडिचर में। तो ये सारे के सारे ये जो आइटम्स हैं, these are parts of union budget and these are parts of charge expenditure. इतनी बात समझ में आ गई। तो हम आज UNION BUDGET के कंपोनेंट्स डिस्कस कर रहे हैं from the perspective of Indian polity. इतनी बात आपकी समझ में आ गई होगी, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, अब डिस्कस करते हैं stages of passage of the budget. ये जो बजट होता है ये कैसे कैसे पास होता है, बजट सेशन में ये कैसे कैसे आगे बढ़ता है। तो सबसे पहले होता है प्रेजेंटेशन और इंट्रोडक्शन ऑफ द बजट। जैसे कि आज 1 फरवरी है, आज बजट को प्रेजेंट किया गया है। जो फाइनेंस मिनिस्टर हैं मिसेस निर्मला सीतारमन, उन्होंने आज बजट पेश कर दिया। आज बजट का पहली स्टेज है वो प्रेजेंट कर दिया गया by finance minister, obviously in the name of president of India as per article 112 of the constitution. ये बात समझ में आई। बजट किस दिन पेश करना है ये पार्लियामेंट खुद तय करेगा। कन्वेंशन के अनुसार पहले फरवरी का आखिरी दिन हुआ करता था, पाँच बजे शाम को, जैसे अंग्रेज करते रहे थे। फिर वो यशवंत सिन्हा ने उसे सुबह ग्यारह बजे कर दिया। उसके बाद 2017 में ये हो गया एक फरवरी को, है ना। तो ये कन्वेंशंस हैं। कन्वेंशंस वो होते हैं जो संविधान में लिखे हुए नहीं हैं लेकिन फिर भी फॉलो होते हैं। सरकार के ऊपर है बजट वो एक तारीख को पेश करे, दो को करे, तीन को करे, ये कन्वेंशन है, परंपराएँ हैं। तो परंपरा ब्रेक कर दी गई और बजट एक तारीख को पेश होता है। तो आज जो हुआ है वो हुआ है इंट्रोडक्शन ऑफ द बजट और प्रेजेंटेशन ऑफ द बजट. अब जब बजट प्रेजेंट कर लेते हैं फाइनेंस मिनिस्टर, वित्त मंत्री, at the end of the presentation the finance minister gives a budget speech. इसके बाद एक बजट स्पीच होती है प्रेजेंटेशन के बाद। तो ये पहली स्टेज हो जाती है। इसके बाद इट स्टार्ट्स होता है जनरल डिस्कशन। अब बजट पे कुछ और कार्रवाई शुरू होगी। सरकार ने बता तो दिया, सरकार ने बता तो दिया, सरकार के तरफ से फाइनेंस मिनिस्टर ने बता तो दिया कि हमारी सरकार आने वाले साल में ये अनुमानित खर्चा करने वाली है और ये हमारा अनुमानित आय होने वाली है। ये उन्होंने प्रेजेंट कर दिया। अब उसके बाद दो तीन दिन तक होगा general discussion. It starts a few days after presentation and spread over three four days. ये शुरू हो जाएगा और तीन चार दिन तक इस पे चर्चा चलेगी, जनरल डिस्कशन होगा। Here the budget as a whole is discussed. अब यहाँ budget as a whole discuss होगा, पूरे बजट को डिस्कस करेंगे। यहाँ पर बजट की जो पॉलिसी है उस पर डिस्कशन होगा और सारे मेंबर्स इसमें भाग लेते हैं। No cut motion is allowed here and the finance minister makes the replies. यहां पर मेंबर्स अपनी अपनी बात रखेंगे, बजट में ये गलत है, बजट में ये गलत है। Budget as a whole document discuss हो रहा है, बजट कंपोनेंट वाइज डिस्कस नहीं हो रहा है। तो यहां पर जो जो बात पूछी जाएगी सरकार उसका जवाब देगी, मतलब फाइनेंस मिनिस्टर उसको जवाब देंगे। अब याद ये रखना है, जब बजट पर दो तीन दिन के लिए जनरल डिस्कशन हो रहा होता है तब यहां पर कोई कट मोशन नहीं लाया जा सकता है। कट मोशन क्या होता है मैं आपको अभी बताता हूं। कट मोशन नहीं ला सकते हैं, जनरल डिस्कशन के दौरान कोई कट मोशन नहीं आता है। हाँ, पूरा हाउस मिलकर सरकार के उस व्यू पॉइंट को डिस्कस कर रहा है कि सरकार कहती है ऐसा ऐसा है, लोग बाकी अपोजिशन पार्टीज के लोग कहेंगे नहीं आपकी ये पॉलिसी हमको गलत लगती है। जब ये सेकंड स्टेज खत्म हो जाती है, जनरल डिस्कशन खत्म हो जाता है, तब बजट की अब पूरी स्क्रूटनी की जाएगी, एक एक चीज को लेकर उसे बिल्कुल जांचा परखा जाएगा। किसके द्वारा? Departmentally related standing committees called DRSCs. Parliamentary system में एक डीआरएससीज बनाई गई हैं। अब बात क्या है? बात यह है कि बजट पार्लियामेंट में तो बहुत सारे लोग होते हैं, अब बजट के हर डिमांड पर हर कंपोनेंट को अगर पार्लियामेंट डिस्कस करेगा तो बहुत दिन लग जाएंगे। तो क्या करते हैं, काम को कट शॉर्ट करने के लिए बजट को पूरे हाउस ने एज ए होल डिस्कस तो कर लिया, अब बजट की जो, अ, रेस्पेक्टिव हेड्स हैं वो उनकी कमेटीज को भेज दिए जाएंगे। तो अब क्या होगा, after general discussion is over the houses are adjourned for 3 और 4 वीक्स। अब क्या होगा, जब जी-, ये जनरल डिस्कशन हो जाएगा, अब लोकसभा राज्यसभा एडजर्नमेंट में चले जाएंगे कुछ 3 हफ्ते के लिए मोटे-मोटे तौर पर। मतलब इस दौरान अब कोई सिटिंग वगैरह नहीं होगी। अब ये सिटिंग क्या होती है, सेशन क्या होते हैं, मैं आपको बता दूंगा, पॉलिटी में कभी बता दूंगा। अब हाउसेज मतलब काम नहीं करेंगे। अब आपका कौन काम कर रहा है, अब डीआरएससीज काम कर रही हैं। अब डीआरएससीज में क्या होता है, 31 मेंबर होते हैं और हर मंत्रालय किसी ना किसी डीआरएससी का पार्ट होता ही है। मतलब मंत्रालयों को डीआरएससी में रख देते हैं, मतलब कमेटी है, जैसे ये फाइनेंस मिनिस्ट्री की डीआरएससी है, ये इंडस्ट्री मिनिस्ट्री की डीआरएससी है, उस कमेटी में मेंबर्स होंगे, 21 मेंबर लोकसभा के होंगे, 10 राज्यसभा के होंगे। मतलब डिपार्टमेंटली रिलेटेड, डिपार्टमेंट से रिलेटेड स्टैंडिंग कमेटी है। मतलब यहां पर लोकसभा राज्यसभा के मेंबर हैं, 21 लोकसभा के हैं और 10 राज्यसभा के हैं। अब ये जिस सब्जेक्ट की वो डीआरएससी है, मान लीजिए कॉमर्स मिनिस्ट्री की डीआरएससी है, तो जो कॉमर्स वाला पार्ट है वो अपने अपने हिस्से को स्क्रूटनाइज करेगी। तो अब 3 वीक के लिए कमेटियां इस पे काम करेंगी, अपनी रिपोर्ट बनाएंगी। During this period, these committees scrutinize the demands and prepare reports and submit them to the parliament for consideration. 3 हफ्ते बाद हर कमेटी की अपने अपने सब्जेक्ट मैटर में रिपोर्ट आ जाएगी। मतलब पार्लियामेंट के, पार्लियामेंट एज ए होल के लिए कमेटियों ने काम कम कर दिया और समरी बना के दे दी कि देखिए साहब, इंडस्ट्री मिनिस्ट्री पे हमारे ये ये बजट के बारे में हमारे डिस्कशन होने के बाद ये रिपोर्ट हमारे सामने आई है। मतलब अब पार्लियामेंट को इनकी रिपोर्ट डिस्कस करनी है, budget as a whole discuss करने की नीड नहीं है, इतना टाइम नहीं होता है। अब फिर अब 3-4 हफ्ते बाद मोटे-मोटे तौर पे फिर हाउस समन हो जाएगा, मतलब वो जो दोबारा जो है सेशन, अ, रिज्यूम कर लेगा, समन तो हो चुका है, रिज्यूम कर लेगा, मतलब एडजर्नमेंट खत्म हो जाएगा और ये रिज्यूम हो जाएगी। अभी देखिए डीआरएससी है, अब डीआरएससी बैठकर काम कर रही है, मतलब जो सब्जेक्ट मैटर इसका होगा उस पर ये अपना काम कर रही है, डीआरएससी डिस्कशन कर रही है। अब होता है चौथा stage, voting on demand for grants. सरकार ने कहा हमको 100 रुपए चाहिए हैं, अ, ई व्हीकल योजना पे खर्च करने के लिए, हमको 20 रुपए चाहिए हैं मनरेगा के लिए, हमको 50 रुपए चाहिए हैं इस कार्य के लिए, हमको स्वच्छ भारत के लिए 10 रुपए चाहिए हैं। इसलिए सरकार ने अपनी डिमांड सामने पेश कर दी। तो जो सरकार मांगती है एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट में उसको कहते हैं डिमांड। जो सरकार मांगती है कि हमको 10 रुपए चाहिए है, 5 चाहिए है, 50 चाहिए, उसको कहते हैं डिमांड।
तो अब क्या होगा, वो जो डिमांड आपकी आई है कि हमको इतना पैसा चाहिए है जो बजट में आप डाल चुके हैं, उन पर अब वोटिंग होगी ताकि वो बन जाए ग्रांट्स। मतलब जब डिमांड डिस्कस हो जाएगी और वोटिंग से पास हो जाएगी तो वो बन जाएगी ग्रांट, मतलब हाउस ने आपको पैसा दे दिया, ग्रांट कर दिया, आपकी डिमांड को मान लिया। तो चौथी स्टेज पर अब शुरू होती है voting on demand for grants. मतलब when demand is passed by the houses it becomes what? It becomes grant. मतलब हाउस ओके, आपको पचास रुपए मनरेगा के लिए दिए जाते हैं। अब ऐसा क्यों है? एज पर आर्टिकल 113 क्लॉज 3, एक सौ तेरह के तीस तेरहवें क्लॉज के अनुसार no demand for grant, every phrase every word is important, no demand for grant can be made except on the recommendation of the president. मतलब जब भी, जब डिमांड को ग्रांट बनाना है तो उसके लिए राष्ट्रपति की रिकमेंडेशन जरूरी है। मतलब वो एक, अ, राष्ट्रपति की रिकमेंडेशन होगी कि राष्ट्रपति ये रिक्वायर करते हैं, उनकी रिकमेंडेशन हो जाएगी कि भाई ये डिमांड हम आपसे प्रार्थना, हाउस से प्रार्थना की जाती है कि उसको पास कर दे। तो बिना राष्ट्रपति की रिकमेंडेशन के कोई डिमांड ग्रांट नहीं बन सकती, ऐसा रिक्वायरमेंट है आर्टिकल 113 का। क्यों ऐसा है? क्योंकि राष्ट्रपति, क्योंकि राष्ट्रपति एग्जीक्यूटिव के हेड होते हैं। सरकार, भारत सरकार प्राइम मिनिस्टर चलाते हैं, लेकिन भारत सरकार आर्टिकल 74, 75 के अनुसार किसकी सरकार है? राष्ट्रपति की सरकार है। इसलिए यदि आप एड्रेस ऑफ द प्रेसिडेंट सुनेंगे, राष्ट्रपति का अभिभाषण सुनेंगे, ये वो मौका होता है, सही मायनों में ये इकलौता मौका होता है जब राष्ट्रपति बोलते हैं मेरी सरकार, मेरी सरकार। इसका मतलब ये माई गवर्नमेंट, ये उनकी सरकार है, जो भारत सरकार है वो राष्ट्रपति की सरकार है, तो ये माई गवर्नमेंट, तो मतलब उनकी रिकमेंडेशन पर अब डिमांड, अगर रिकमेंडेशन उनकी नहीं है तो वो ली नहीं जा सकती है एज पर कॉन्स्टिट्यूशन। अब now the demands are discussed during this stage, cut motions can be raised. जब डिमांड डिस्कस हो रही होती है ग्रांट बनने के लिए, अब अपोजिशन को पूरा अधिकार है कि वो कट मोशन ला सकते हैं। कट मोशन, कट मोशन इससे ही समझ में आ रहा है। आपने मनरेगा के लिए पचास रुपए मांगे हैं, लेकिन अपोजिशन कहता है मैं पचास रुपए के लिए राजी नहीं हूं, हम पचास रुपए देना नहीं चाहते। ऐसे में कोई भी अपोजिशन मेंबर या कोई भी मेंबर ला सकता है कट मोशन। कट मोशन का मतलब ये डिमांड कम करो, ये खर्चा कम करो, ये खर्चा जरूरी नहीं है। सरकार ने कह दिया हमको इतने राफेल खरीदने हैं, हम सोचते हैं हमको 200-300 राफेल चाहिए हैं क्योंकि पाकिस्तान के पास बहुत सारे एफ सिक्सटीन आ गए हैं।
अपोजिशन मेंबर कह सकते हैं कि हमको ऐसा बड़ा खतरा नहीं दिखाई पड़ता कि 200 खरीदे जाएं, अगर 100 से काम चल सकता है तो हमारी डिमांड है कि राफेल खरीदने की डिमांड कम की जाए, डिफेंस, डिफेंस एक्सपेंडिचर कम किया जाए। अगर लगता है अपोजिशन को तो वो ला सकते हैं कट मोशन। कट मोशन तीन प्रकार के होते हैं। पॉलिसी कट, पॉलिसी कट क्या होता है? इन this cut ये कहा जाता है कि जो आपकी डिमांड है, आपने कहा है ये वाली डिमांड कि हमको 200 राफेल खरीदने हैं, ये एक रुपए कर दी जाए, it should be reduced to re one, ये एक रुपए कर दी जाए। आपने ये 100 करोड़ रुपए मांगे हैं, हम कहते हैं ये एक रुपए कर दीजिए। इसका मतलब अपोजिशन मेंबर्स ये कह रहे हैं कि आपकी डिमांड सरासर बिल्कुल बेबुनियाद है, ना जायज है, इसे एक रुपए कर दो। मतलब हाउस कहता है कि हमें डिमांड पसंद नहीं है, ऐसी कोई ज़रूरत नहीं है, भारत शांतिप्रिय देश है, कोई हवाई जहाज खरीदने की ज़रूरत नहीं है। It means it is the total disapproval of the particular demand. वो जो डिमांड आपने की है उसे हाउस एंडोर्स नहीं करता, हमारी तरफ से डिमांड खारिज की जाती है। तो ये है, कहलाता है पॉलिसी कट। मतलब the policy underlying the demand is wholly what not endorsed by the house. आपकी जो पॉलिसी है, वो पॉलिसी का जो आधार है वो बिल्कुल यूजलेस है, उसकी कोई ज़रूरत नहीं है, हम आपकी पॉलिसी को खारिज करते हैं। तो ये कहलाता है पॉलिसी कट। पॉलिसी कट कैसे समझेंगे? जब अपोजिशन मेंबर कट मोशन में गए, इस डिमांड को एक रुपए कर दिया जाए तो मतलब समझ लो कि हाउस की तरफ से, उन मेंबर्स की तरफ से इस डिमांड की कोई ज़रूरत नहीं है, इसे बिल्कुल ख़त्म कर दिया जाए। ये कहलाता है पॉलिसी कट। एक होता है इकोनॉमी कट। इकोनॉमी का मतलब होता है थोड़ी सी खर्चा कम कर दीजिए एक। तो it is stated that the इस इकोनॉमी कट में क्या होता है, ये बताया जाता है कि डिमांड भी reduce by some specific amount. ठीक है, आप कह रहे हैं 200 राफेल चाहिए हैं, हम कहते हैं ऐसा करिए 180 ले लीजिए, थोड़ा सा ऐसे कम कर दीजिए। हाँ, हम मान रहे हैं कि खतरा बहुत ज़्यादा है ईस्ट फ्रंट और वेस्ट फ्रंट पर, ठीक है, डिमांड कम कर दीजिए, जीरो तो नहीं करवा रहे हैं हम आपसे, पॉलिसी को हम मान रहे हैं, बट फिर भी थोड़ा इसमें कम कर दीजिए, खर्चा इकोनोमाइज करिए, इस डेवलपमेंटल कार्यों में लगा दीजिए, तो ऐसा करिए 150 राफेल खरीद लीजिए। इसे कहते हैं इकोनॉमी कट। इकोनॉमी कट का मतलब खर्चा थोड़ा सा किफ़ायत से करना चाहिए, ये मेंबर्स कह रहे हैं। एक होता है टोकन कट। अब टोकन कट का मतलब है कि सिंबॉलिक वैल्यू। इसमें क्या होता है, यहां यह बताया जाता है that the demand is reduced by rupees hundred. Here the purpose is to express some specific grievance. यहां पर मेंबर ये कहते हैं कि इसे 100 रुपए कम कर दिया जाए, 100 रुपए नहीं कर दिया जाए। अगर डिमांड आपकी 200 रुपए है तो इसे 120 रुपए है तो इसे 100 रुपए कर दो, है ना, 100, इसमें, इसमें 100 रुपए कम कर दो, टोटल डिमांड में 100 रुपए कम कर दो। डिमांड को 100 रुपए नहीं करना है, डिमांड 100 रुपए कम कर दो बस। यहां यह है कि भाई मेंबर्स कह रहे हैं इस डिमांड को थोड़ा कम करिए, तो एक टोकनिज्म के तौर पे अच्छा ठीक है हमने आपकी बात मान ली, एक सौ, दो सौ रुपये थे, पाँच सौ रुपये थे, हमने इसे चार सौ कर दिया, है ना, सौ रुपये हमने कम कर दिया, तो ये कहलाता है। इसका मतलब है कि हाउस की कोई specific grievance related to demand है, उसको हमने मान लिया, ठीक है, आपकी बात मान लेते हैं। तो तीन तरीके के कट होते हैं, policy cut, economy cut and token cut. मतलब जब बजट की डिमांड्स डिस्कस हो रही होती हैं ग्रांट बनने के लिए, तब अपोजिशन मैम ऑब्वियसली अपोजिशन ही लाएगा, ला कोई भी सकता है, तो उसे कहते हैं कट मोशन। मतलब कट मोशन आ ही जाएगा, not necessary, लेकिन लाया जा सकता है। तो ये कट मोशन लाते हैं कब? जब बजट पास होने के लिए डिस्कस हो रहा होता है, डिमांड डिस्कस हो रही होती है। अब कट मोशन का सिग्निफिकेंस क्या होता है? सिग्निफिकेंस कट मोशन का ये होता है कि ये डेमोक्रेटिक सिस्टम को फैसिलिटेट करता है। This purpose is to facilitate, the purpose is to facilitate a broader discussion on the conduct and policies of the executives and to force the government to act responsibly. Cut motion का मतलब यह है कि आप लोग बेवजह के खर्चे हाउसेस को बता रहे हैं, देश को बेवजह के खर्चे में डाल रहे हैं, और कट मोशन के जरिए हम आपकी जो खर्चे की पॉलिसी को है डिस्कशन कर रहे हैं, स्क्रूटनाइज कर रहे हैं, और जब भी डिस्कशन होता है तो जो बात होती है वो बेहतर होकर निकलती है। एक बुद्धि से सौ बुद्धियां ज्यादा बेहतर होती हैं। तो मतलब ये हो गया कि कट मोशन का सिग्निफिकेंस ये है कि ब्रॉडर स्केल पर हमने कुछ डिमांड्स को डिस्कस कर लिया है ताकि सभी मेंबर भाग लेकर ले सकें, हो सकता है उससे कुछ निकल के चला जाए, और सरकार को फिर जवाबदेही हो जाती है कि अगर आप कह रहे हैं कि हमको दो सौ राइफल खरीदने हैं तो जस्टिफाई करना पड़ेगा आपको दो सौ राइफल क्यों खरीदने हैं, आपको ये खर्चा क्यों करना है, आपको बुलेट ट्रेन के लिए खर्चा चाहिए, आप सौ बुलेट ट्रेन चलाना चाहते हैं लेकिन कई जगह तो अभी ट्रेन पहुंची ही नहीं है, तो सरकार को जस्टिफाई करना पड़ेगा। मतलब कट मोशन के जरिए अपोजिशन जवाबदेही मांग लेता है और सरकार को मजबूर करता है कि जस्टिफिकेशन दो कि ये खर्चा क्यों होना चाहिए। The cut motion is to put on vote and if passed against the government it becomes the ground for resignation. यहां ये समझ लीजिए, कट मोशन अगर या तो सरकार मान जाएगी इनकी बात कि भाई ठीक है इस डिमांड को हम एक पॉलिसी कट के तहत खत्म कर देते हैं, इसमें हम सौ रुपये कम कर देते हैं, नहीं मानी तो इस पर वोटिंग हो जाएगी, और अगर वोटिंग होगी कट मोशन पे और सरकार हार गई तो ये ऐसे माना जाएगा जैसे सरकार के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव पास हो गया। इसका मतलब सरकार को उसके बाद नो कॉन्फिडेंस मोशन भी आ सकता है, इस्तीफा देना पड़ जाएगा। तो कट मोशन का सिग्निफिकेंस ये है, समझ में आ गया। तो कट मोशन लाया जा सकता है, लाया ही जाएगा, not necessary. जब डिमांड पास हो जाती है it becomes grant, जब पास हो जाएगी तो ये ग्रांट बन जाती है। लेकिन बजट में बहुत सारी डिमांड्स होती हैं, बहुत सारे you can say, बहुत सारे वो बहुत लंबा बजट होता है, इसलिए हर डिपार्टमेंट की एक एक डिमांड को डिस्कस कर लेते हैं। सारे डिपार्टमेंट की सभी डिमांड्स को डिस्कस करना संभव नहीं है, फिर तो सारे साल बजट पर डिस्कशन कंप्लीट नहीं हो जाएगा। तो it becomes grant, जब ये पास हो जाएगी तो ग्रांट बन गई है, जैसे मैंने आपको बताया। Not all the demands Not all the demands undergo discussions, only few of them are discussed thoroughly. Rest of the demands are passed without discussion using a provision called guillotine. होता क्या है, बजट बहुत बड़ा है, 102 दो डिमांड्स हो जाएंगी इसमें मान लीजिए। अब 102 डिमांड्स को डिस्कस करेंगे तो बहुत वक्त लग सकता है। क्या करते हैं, हर डिपार्टमेंट की एक एक डिमांड को ले लेंगे या इंपॉर्टेंट मंत्रालय ले लेंगे, उनको डिस्कस कर लेंगे, उन पर वोटिंग कर लेंगे और बाकी सारे डिमांड को जो स्पीकर है वो कह देंगे गिलोटिन लगा देंगे। Guillotine is a type of what? It is a type of, you can say एक क्लोजर मोशन होता है। क्लोजर मोशन का मतलब है कि ये डिस्कशन इस पे क्लोज किया जाए, मतलब ये जो इंस्ट्रूमेंट है जो ये लाया गया है इसको क्लोज किया जाए। तो राष्ट्र स्पीकर क्या करते हैं, गिलोटिन। गिलोटिन का मतलब है बाकी डिमांड्स पर उन्होंने क्या कह दिया, ठीक है बाकी मेन मेन डिमांड्स हमने डिस्कस कर ली, हाउस रेडी है, अपोजिशन कहेगा हाँ हाँ ओके है, तो कहते हैं ठीक है हमने 10 डिमांड डिस्कस कर ली, बाकी 80-90 डिमांड को हम मानते हैं कि ये पास कर दी गई। तो बोलते हैं हाउस से rest of the demands are put on closure motion guillotine, all of you say yes और नो। तो हाउस कहता है यस, तो कहते हैं okay I think A S have it, मतलब सब ने हाँ ही बोला है वॉइस वोट से, तो ये पास हो जाती है। तो मतलब पूरा बजट डिस्कशन फेज में नहीं जाता है, ऐसा संभव प्रैक्टिकली नहीं है। गिलोटिन का मतलब होता है कुछ डिमांड्स को डिस्कस किया, बाकी सबको मान लिया कि ये ओके है और पास कर दिया जाता है। तो आर्टिकल 119 में स्पीकर को अधिकार है कि फाइनेंशियल बिजनेस को जल्दी खत्म करने के लिए वो क्लोजर मोशन ला सकते हैं, फैसला ले सकते हैं, पार्लियामेंट को अधिकार है, उसका इस्तेमाल होता है। और गिलोटिन नाम का एक इंस्ट्रूमेंट, मतलब एक तरीका है जिससे ये डिसीजन, बाकी डिसीजन को अवॉइड करके पास मान लिया जाता है। तो जब डिमांड्स पास हो जाती हैं तो बन जाती हैं ग्रांट, मतलब हाउस ने आपको पैसा दे दिया कि आप इसे खर्च करिए। अब ये जो डिमांड्स हैं, अब ये इन सब डिमांड्स जो ग्रांट बन गई हैं, इन ग्रांट्स को एक एप्रोप्रिएशन बिल में डाला जाएगा। एज पर आर्टिकल 114, ध्यान से सुनिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। 114 आर्टिकल के अनुसार no demand, no money can be appropriated from CFI without an appropriation act. अब सीएफआई से पैसा निकालना है, कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से पैसा निकालना है, तो आपको परमिशन लेनी पड़ेगी। वो परमिशन क्या है? वो परमिशन है annual financial statement. Clear, budget है, सरकार पैसा मांग रही है पार्लियामेंट से, पार्लियामेंट में है कौन? देश के लोगों के नुमाइंदे। सरकार पैसा मांग रही है उन नुमाइंदों से जो भारत के डिफरेंट डिफरेंट कॉन्स्टिट्यूएंसी को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। हम भारत को चलाने के लिए, भारत के डेवलपमेंट के लिए इतना पैसा चाहते हैं। हाउस ने कह दिया आपकी डिमांड ग्रांट बनाई जाती है। अब इन सारी ग्रांट्स को डाल देते हैं एक बिल में, उसे कहते हैं एप्रोप्रिएशन बिल, क्योंकि संविधान में कंडीशन है कि सीएफआई जो कि भारत सरकार का मेन फंड है, इससे कोई पैसा नहीं निकल सकता जब तक ना पास हो जाए एक एप्रोप्रिएशन एक्ट। तो ये सारी की सारी डिमांड ग्रांट सॉरी जो आ, पास हो गई हैं, ये डाल दी गई हैं एक बिल में, और जब ये एप्रोप्रिएशन बिल पास हो जाएगा, it includes all the grants voted by the Lok Sabha and the expenditure charge upon CFI. तो वो जो मेड फ्रॉम सीएफआई थी और जो चार्ज अपॉन सीएफआई है, चार्ज अपॉन सीएफआई तो डिस्कस हुई है, वोट नहीं होती, बाकी सब वोट होती हैं। तो जो सब पास हो गई हैं और चार्ज अपॉन इन सबको एक बिल में डाल देते हैं, उसे कहते हैं एप्रोप्रिएशन बिल। और जब ये पास हो जाता है, it becomes an appropriation act. मतलब अब पार्लियामेंट ने कह दिया, लोकसभा ने कह दिया कि अब आप सीएफआई से ये पैसा एप्रोप्रिएट कर सकते हैं। मतलब सरकार ने जो बजट में कहा था कि हमको इतने करोड़ रुपए चाहिए है, हाउस ने कह दिया चलिए आपको इतना रुपए दिया जाता है। एप्रोप्रिएशन एक्ट के पास होने का मतलब है कि हाउस ने एस्टीमेट ऑफ एक्सपेंडिचर को पास कर दिया है, आपको 2022-23 के लिए इतना पैसा प्रदान किया जाता है, आप खर्च कीजिए। और जब तक ये पास नहीं होगा तब तक सीएफआई से पैसा नहीं निकाल सकते। Any money withdrawn from CFI without the approval of parliament is unconstitutional. CFI से कोई भी पैसा निकालना है तो वो पार्लियामेंट्री अप्रूवल के बिना नहीं निकल सकता, इसके पास किए बिना नहीं निकल सकता। इसका मतलब जो सीएफआई होता है, जब कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया होता है, उसका वो किसकी जिम्मेदारी है, उसकी देखभाल कौन करेगा? पार्लियामेंट करेगा। मतलब वो पार्लियामेंट की डिस्पोजल पे है, उससे पैसा निकालना है तो पार्लियामेंट से परमिशन लो। पार्लियामेंट से परमिशन लानी है तो क्या करोगे? बजट लाओगे। तो बजट क्या हो गया? Budget is a sort of instrument by which the government is asking the people of India through their representatives, give us this much amount of money so that we can expend this money on your developmental activities and different different tasks of the government of India. Bharat सरकार के खर्चों के लिए हमको आपसे पैसा चाहिए है। इतनी बात समझ में आ गई। तो ये सीएफआई से पैसा निकालने के लिए एक एप्रोप्रिएशन एक्ट पास होना जरूरी है और वो पास होता है पार्लियामेंट में। पार्लियामेंट में भी पास होता है कहाँ? लोकसभा से। लोकसभा से क्यों होता है ये एक अलग टॉपिक की डिस्कशन है, ये हम कभी और करेंगे। तो पास हो गया। पांचवी स्टेज ये है, मतलब जो एक्सपेंडिचर पार्ट था बजट का, जो खर्चा वाला पार्ट था, वो तो सरकार ने पास करा लिया। अब आय कहां से होगी? जो आय वाला बिल है, इनकम वाला बिल है, उसे कहते हैं फाइनेंस बिल, उसे कहते हैं वित्त विधेयक। A finance bill comprises the taxation clause. अब हमने खर्चा तो बता दिया, हमें यह भी तो बताना है कि इतनी आय होगी, तो जितने टैक्सेशन के क्लॉजेज होते हैं वो डाले जाते हैं फाइनेंस बिल में। When it is passed, it becomes Finance Act and legalizes the income side of the budget. जब फाइनेंस बिल पास हो जाता है तो इसका मतलब पार्लियामेंट ने यह कह दिया चलिए इतना इतनी आय आपकी आ जाएगी, इतना टैक्स आप ले सकते हैं। अब ये जो जो इनकम साइड है बजट की वो भी ओके हो गई, मतलब सरकार का खर्चा ओके हो गया, सरकार की आय इतना टैक्स ले सकते हैं ये भी ओके हो गया। फाइनेंस बिल जब पास हो जाएगा तो फाइनेंस एक्ट हो जाएगा। Finance bill is presented in in fulfilment of the requirement of article 110(1 clause A. Finance bill जो पास होता है वो जो मनी बिल वाला आर्टिकल 110 उसके क्लॉज 1 के सब क्लॉज ए में ये लाया जाता है, detailing the imposition, abolition, remission, alteration और regulation of taxes proposed in the budget. मतलब बजट में जो टैक्सेस प्रपोज किए गए हैं उनसे संबंधित जो बिल लाया जाता है उसे वित्त विधेयक फाइनेंस बिल कहते हैं। It also contains other provisions relating to budget that could be classified as money bill. अब इसको मनी बिल बनाने के लिए ताकि एक्सक्लूसिवली ये लोकसभा के पास रह जाए, इसमें कुछ ऐसे प्रोविजंस भी डाल दिए जाते हैं ताकि ये मनी बिल हो जाए। ठीक है, तो फाइनेंस बिल, जैसे कि फाइनेंस बिल 2017 को मनी बिल करार कर दिया गया था, तो इसमें ऐसे प्रोविजंस डाले जाते हैं कि ये मनी बिल हो जाए। जो मनी बिल हो जाता है, मनी बिल पे सारे अधिकार लोकसभा के पास होते हैं। The finance bill is a money bill as defined in article 110 of the constitution. तो finance bill basically money bill होता है, ये एक धन विधेयक होता है। With the passage of this act the whole process of budget comes to an end. Finance bill के पास होते ही बजट का प्रोसेस एंड हो जाता है। 31 मार्च होते होते बजट पास हो जाता है। तो ये बजट की स्टेजेस होती हैं, प्रेजेंट होता है, जनरल डिस्कशन में जाता है, फिर इस, इस कमेटी स्क्रूटनाइज करती हैं, उनके बेस पे फिर वोटिंग ऑन डिमांड होता है, डिमांड पास होती है तो ग्रांट बन जाती है, ग्रांट को डालते हैं अप्रोप्रिएशन बिल में, वो पास हो जाएगा तो आप सीएफआई से पैसा निकाल सकते हैं। इतना खर्चा हाउस ने आपको दे दिया, लेकिन ये हमारी आय है, इतनी हमारा टैक्स ले सकते हैं, टैक्स को पास कर देंगे तो फाइनेंस बिल हो जाएगा। तो पूरा बजट एक मनी बिल होता है, बजट में एक्सप्रोप्रिएशन बिल भी मनी बिल होता है और फाइनेंस बिल भी मनी बिल होता है। ये दोनों मनी बिल है और मनी बिल पे विशेष अधिकार लोकसभा के होते हैं, राज्यसभा के नहीं होते। ये क्यों होता है बाद में देखेंगे। बजट पास हो गया, लेकिन जिस तरीके के क्वेश्चन आजकल आ रहे हो, यहाँ तक मैं समझता हूँ आपको बजट का system polity point of view से समझ में आ गया होगा। अब देखिए, बजट के साथ साथ जब वित्त मंत्री बजट पेश करती हैं आजकल, तो बजट के साथ साथ बजट सेशन में क्या क्या, बजट जो प्रेजेंटेशन के साथ साथ क्या क्या होता है, एक तो एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट पेश किया जाता है। The list of budget document presented to the parliament besides the finance minister budget speech is given below. तो बजट स्पीच देती है, उसके बाद उसके साथ साथ क्या डॉक्यूमेंट वो पेश करती हैं, वो कहती है ना, the this annual financial statement is laid before the house, house के सामने रखा जाता है।
डिमांड्स फॉर ग्रांट्स ये रखी जाती हैं, फाइनेंस बिल रखा जाता है। तो पूरा बजट का स्टेटमेंट, उसमें डिमांड फॉर ग्रांट क्या है, मतलब एक्सपेंडिचर वाला पार्ट, खर्चे वाला, टैक्स वाला पार्ट, ए बी सी। इसके साथ fiscal policy statement mandated under this particular act. इस एक्ट में दो डॉक्यूमेंट और पेश करवाए जाते हैं, मैक्रो इकोनॉमिक फ्रेमवर्क स्टेटमेंट, याद रखेंगे बजट के साथ साथ इस पर्टिकुलर एक्ट में दो डॉक्यूमेंट और पेश होते हैं, मैक्रो इकोनॉमिक फ्रेमवर्क स्टेटमेंट और medium term fiscal policy cum fiscal policy strategy statement. ये क्या होते हैं अभी बताता हूं। बजट के साथ ये डॉक्यूमेंट भी पेश किए जाते हैं। अब ये क्या है, जो एफआरबीएम एक्ट के तहत जो दो डॉक्यूमेंट पेश होते हैं, the an assessment of the growth prospects of the economy and strategies of the government for ensuing in the ensuing financial year relating to taxation, expenditure, market borrowings and other liabilities. अब ये जो दो डॉक्यूमेंट हैं एफआरबीएम के तहत पेश कराए जाते हैं, ये बेसिकली असेसमेंट है of the growth prospect of the economy and strategies of the government for the ensuing financial year. जो 1 अप्रैल 2022 से 31 मार्च 2023 तक का साल है, उसमें उसका असेसमेंट है कि इकोनॉमी कैसे ग्रो कर सकती है और कैसे ग्रो कराई जा सकती है, उसके बारे में बताते हैं इस पर्टिकुलर बजट के अलावा उसके बारे में बताए जाते हैं। Related to taxation, expenditure, market borrowings and other liabilities. क्या खर्चा हो सकता है, क्या मतलब एक असेसमेंट है कि आने वाले साल में इस तरीके से हम ग्रोथ करा सकते हैं, टैक्सेस पे हमारी ये नीति है, नीति है, ये नीति है। साथ साथ statement explaining the reasons for deviation from the fiscal targets and the other obligations cast on the central government under this act has also been included. इसके साथ साथ जो भी हमने एस्टीमेट बनाया था उससे जो डेविएशन लिया है वो डेविएशन हमें क्यों लेना पड़ा, जो हमने कहा था ऐसा करेंगे उससे अलग हटके हमें करना पड़ा, उसका एक्सप्लेनेशन दिया जाता है, वो भी इसमें इंक्लूड होता है इन दोनों डॉक्यूमेंट्स में जो मैंने आपसे अभी बताए हैं। Macro economic framework statement, medium term fiscal policy cum fiscal strategy statement, वो बताया जाता है। The fiscal policy statements including statement explaining reasons for deviation are hereby laid before the houses of the parliament. Finance minister को बोलना पड़ता है कि ये दोनों स्टेटमेंट, मतलब जो फिस्कल पॉलिसी स्टेटमेंट है इंक्लूडिंग स्टेटमेंट एक्सप्लेनिंग रीजंस, ये हाउस के सामने बजट के साथ रखा जाता है।
इसके साथ साथ एक्सपेंडिचर बजट का डॉक्यूमेंट पेश होता है, रिसीट डॉक्यूमेंट बजट पेश होता है, एक्सपेंडिचर प्रोफाइल पेश होती है। जो एक्सपेंडिचर प्रोफाइल है वो ये बताती है कि कैसे खर्चा पिछले साल में किया गया 2020-21 में, और 21-22 में जो हमने खर्चा बताया था उसमें क्या हमने रिवाइज किया, और 22-23 में हम क्या खर्चा करने वाले हैं, इसे कहते हैं एक्सपेंडिचर प्रोफाइल। ये भी फाइनेंस मिनिस्टर पेश करती हैं along with the budget. Budget at a glance एक डॉक्यूमेंट होता है बजट एट ए ग्लांस, ये भी बजट के साथ पेश किया जाता है। Memorandum explaining the provisions in the financial bill, financial bill में जो भी प्रोविजंस हैं उसके बारे में एक मेमोरेंडम ये पेश होता है। Output outcome monitoring framework, important, output outcome monitoring framework, ये बहुत इंपॉर्टेंट छोटी-छोटी बातें हैं, एग्जाम में आ जाती हैं। हमने आपसे कहा कि हमें सौ रुपये दे दीजिए, हम राफेल हवाई जहाज़ खरीदेंगे, या हम ये योजना बनाएंगे, या नदियां बनाएंगे, या कैनाल बनाएंगे, इरिगेशन करेंगे, कुसुम योजना में हम, अ, बहुत सारे, अ, क्या कहते हैं, अ, सोलर पंप लगवाएंगे, ये सब बहुत सारी बातें हैं। लेकिन गवर्नेंस पॉइंट ऑफ व्यू से ये भी देखना ज़रूरी है कि जो आउटकम है वो मॉनिटर होना ज़रूरी है। तो इससे ये पता लगता है कि जो हमने डेवलपमेंटल एंगल क्या रहा, जो पैसा व्यय हुआ, खर्च हुआ, उसका डेवलपमेंटल इंपैक्ट क्या आया, ये डॉक्यूमेंट कहलाता है आउटपुट आउटकम मॉनिटरिंग फ्रेमवर्क। ये भी पेश किया जाता है जो डेवलपमेंटल एस्पेक्ट ऑफ एक्सपेंडिचर भी दिखाता है। Key features of the budget of 22-23 and implementation of the budget announcement, और इस बजट को समराइज फॉर्म में दे देते हैं, की फॉर्म में, और साथ-साथ जो पिछले साल का बजट है उसका इंप्लीमेंटेशन कैसे कैसे हुआ, ये सारे डॉक्यूमेंट बजट के साथ पेश होते हैं। तो अलॉन्ग विद बजट जो, अ, जो और डॉक्यूमेंट पेश होते हैं वो मॉनेटरी पॉलिसी के जो स्टेटमेंट दो होते हैं वो पेश होते हैं, साथ-साथ ये डॉक्यूमेंट भी पेश होते हैं। उनमें एक होता है आउटपुट आउटकम मॉनिटरिंग फ्रेमवर्क भी पेश होता है। अब इनमें आपको जो थोड़ा सा समझ लेना है, जैसे मैंने आपको बताया, अ, A B C, annual financial statement, demands for grant, finance bill और fiscal policy statement F R B M act के तहत है। साथ-साथ मैंने आपको बताया ये क्यों होते हैं कि, अ, असेसमेंट है, इसको मैंने डिफाइन कर दिया है। अब देखिए, the document shown at serial number A B C are mandated by article 112, 113 and 110 A of the constitution. जो एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट है वो और जो डिमांड फॉर ग्रांट्स है और फाइनेंस बिल है, ये संविधान के आर्टिकल 112, 113, 110 के द्वारा दिए जाते हैं, मतलब संविधान की तरफ से हैं। Documents serial number D one and two are presented as per the provisions of fiscal responsibility and budget management act. ये जो हैं, ये इसके देखिए, ये, ये जो दो हैं, ये जो दो हैं fiscal responsibility and budget management act 2003 में पास हुआ था, ये उसकी तहत पेश करने पड़ते हैं macro economic framework statement and medium term fiscal policy cum fiscal policy strategy statement. ये दोनों के दोनों एफ आर बी एम act के तहत निर्धारित कर दिए गए हैं। शुरू में पेश नहीं होते थे, लेकिन 2003 के बाद से पेश होने लगे हैं, तो ये भी पेश किए जाते हैं बजट के साथ। ठीक है, ये तीनों आर्टिकल 112, 113, 110 का 1 का क्लॉज है, उसके तहत संविधान की, ये संवैधानिक रिस्पॉन्स ड्यूटी है, ये स्टैट्यूटरी ड्यूटी है, ये एक कानून के तहत पेश करवाए जाते हैं। ठीक है, और डी, डी जो है वह एफ आर बी एम के तहत होता है। और other documents, other documents serial number E F G H I J K L are in the nature of explanatory statements supporting the mandated documents with a narrative in a user friendly format suited for quick. ये जो है expenditure budget, receipt budget, expenditure profile, budget at a glance, ये जितने के सारे हैं, इनका मेजर जो काम, जो फंक्शन है वो समझ लीजिए एक्सप्लेनेशन का ज़्यादा है। बजट को समझने में they are more in the form of explanation related to budget, उससे संबंधित ज़्यादा होते हैं। So E F G H I J K L ये सब उसके तौर पे ज़्यादा होते हैं ताकि बजट समझा जा सके। So this is about the budget. ये बजट के बारे में मैंने आपको बता दिया। तो budget is called annual financial statement. Budget shows सरकार का एक्सपेंडिचर, सरकार का खर्चा, ये उसका खर्चा करने वाले हैं, ये इतनी आय होने वाली है, उनके बीच में गैप होते हैं, डिफरेंट टाइप ऑफ डेफिसिट होते हैं, वो डिफरेंट थिंग है। बजट पेश किया जाता है, फिर उस पर डिस्कशन होता है, फिर उस पर वोटिंग फॉर ग्रांट्स होता है, कट मोशन आ सकते हैं, कट मोशन फिर पास नहीं हुआ तो बजट सरकार को इस्तीफा देना पड़ सकता है। उसके बाद सारे अप्रोप्रिएशन बिल में डाले जाएँगे, अप्रोप्रिएशन बिल पास होकर एक्ट बन गया तो आप सी एफ आई से पैसा निकाल सकते हैं। आय वाला बिल कहलाता है फाइनेंस बिल, वो पास हो जाता है तो इनकम साइड ओके हो जाती है। तो budget contains two types of bills, appropriation bill and finance bill.
बजट एक मनी बिल है और उसमें जो दो बिल है वो भी मनी बिल है, तो budget as a whole is a money bill. And money bill पे सारे अधिकार किसके पास? लोकसभा के पास। तो बजट पे विशेष अधिकार किसके पास होते हैं? लोकसभा के पास होते हैं। बजट पास लोकसभा में ही होगा, लेकिन डिस्कशन वगैरह राज्यसभा में भी होता है, लेकिन एक्सक्लूसिव पावर क्योंकि वो मनी बिल हो जाता है वो लोकसभा के पास होती है। और बजट के साथ साथ उसमें और डॉक्यूमेंट्स भी साथ पेश किए जाते हैं। उनमें कुछ तो एफ आर बी एम के तहत होते हैं, fiscal responsibility budget management act 2003, जिसे मॉनेटरी पॉलिसी के बारे में बताया जाता है। उसके साथ साथ कुछ और डॉक्यूमेंट्स भी पेश किए जाते हैं, जिसमें एक आउटकम बेस्ड बजट स्टेटमेंट होता है जो गवर्नेंस को बताता है कि क्या इम्पैक्ट हुआ इस खर्चे का, कहाँ तक ग्रोथ हो पाई, कहाँ तक ये अपने इंटेंडेड फंक्शन को फुलफिल कर पाया। अगर हमने सौ रुपये इरिगेशन में यह लगाने थे तो सौ रुपये का जो फ़ायदा है क्या वो उतना हो पाया जितना हम सोच रहे थे। इससे गवर्नेंस इंप्रूव होती है, एक इंडिकेटर बन जाता है कि हाँ हम और बेहतर तरीके से पैसा इस्तेमाल कर सकते हैं। This is all about your budget. अब देखिए प्रीलिम्स में 2020 में ये क्वेश्चन आ गया जो मैं आपको बताना चाह रहा हूं। Along with the budget, the finance minister also places other documents before the parliament which include the macroeconomic framework statement, जो मैंने आपको डी नंबर पे बताया था। The aforesaid document is presented because this is mandated by budget के साथ फाइनेंस मिनिस्टर पेश करते हैं मैक्रो इकोनॉमिक फ्रेमवर्क स्टेटमेंट, लेकिन जो मैक्रो इकोनॉमिक फ्रेमवर्क स्टेटमेंट है ये पेश कराया जाता है क्यों? लॉन्ग स्टैंडिंग पार्लियामेंट्री कन्वेंशन है, क्योंकि शुरू से होता आ रहा है, नहीं 2003 से पहले नहीं होता था। आर्टिकल 112, 110 एक के तहत होता है, नहीं 112 में तो बजट पेश करवाया जाता है, 110 एक में फाइनेंस बिल हुआ करता है। आर्टिकल 113 ऑफ the constitution, 113 में ये लिखा हुआ है कि कोई भी पैसा जो भी डिमांड है वो राष्ट्रपति की रिकमेंडेशन के बिना पास नहीं हो सकती, ग्रांट नहीं बन सकती। Provisions of fiscal responsibility and budget management act 2003, yes, वो जो डी नंबर पर दो डॉक्यूमेंट हैं वो एफआरबीएम एक्ट के तहत पेश करवाए जाते हैं, बजट के साथ ही पेश होते हैं, उनका कोई कन्वेंशन से मतलब नहीं है और संविधान से भी मतलब नहीं है। तो ये 2020 में प्रीलिम्स में क्वेश्चन आया। तो these questions are asked these days, इसलिए ये बारीकियां जानना भी जरूरी है। तो this is all about budget so far as polity is concerned. बहुत सारी चीजें इसमें हैं जो और एक्सप्लेन हो सकती हैं, बट वो इस लेक्चर में संभव नहीं है, उसके लिए अलग से लेक्चर कर सकते हैं। This is the something about budget. Hope you have understood good number of things regarding budget so far as polity is concerned. पूरी तरीके से समझा पाना छोटे वीडियो में संभव नहीं है, कोशिश करेंगे कि बड़ा वीडियो लाएं और आपको और ज़्यादा बताएं। Thanks a lot for watching this video. Thank you.